नमस्कार दोस्तों, Vtech Classes में आपका स्वागत है। मैं वीरेंद्र एक बार फिर से आपको एक नई वीडियो के साथ में लेकर आया हूं जो हम लोग पढ़ रहे हैं, जिसमें CSS Framework। तो I hope कि आपको जो पिछला वीडियो, अ, दिया गया है पैनल्स और कंटेनर्स के बारे में काफ़ी अच्छा लगा होगा, ठीक है। तो उसका रिस्पॉन्स भी हमें ठीक मिला है। और चलिए अब हम लोग आज पढ़ेंगे अपने इस CSS Framework में W3.CSSBorders, और इसमें हम लोग देखेंगे कि किसी भी वेब पेज में हम लोग कैसे बॉर्डर्स को लगा सकते हैं, बॉर्डर्स को यूज़ करके जो है किसी पर्टिकुलर कंटेंट को किस तरीके से डिस्प्ले कर सकते हैं। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कर दीजिएगा, और जितने भी नए हमारे, अ, स्टूडेंट्स हैं वो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, जिससे कि आपको आने वाले वीडियोस आपको मिलते रहे। तो चलिए हम लोग, अ, देखते हैं कि W3.CSSBorders का कैसे यूज होता है, क्या यूज होता है। तो आते हैं अपने टॉपिक पे, और हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि, अ, जो बेसिकली W3CSS border क्या होता है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, क्लास होती है, बॉर्डर क्लास होती है, जिसमें जो है हम लोग बॉर्डर को डिफाइन करते हैं। तो इसके लिए बॉर्डर क्या यूज होते हैं, किस तरीके से यूज होते हैं, हमने एक लिस्ट तैयार कर रखी है और उस, अ, लिस्ट को जो है हमने आपको, अ, जो है डिफ-, अ, डिफाइन करने के लिए और आपको बताने के लिए किस तरीके के बॉर्डर्स होते हैं और उनका क्या यूज होता है। तो हमने यहाँ पे एक तरफ देखिए, अ, क्लास और दूसरी तरफ क्या है, इसकी, अ, डिफाइंस क्या होती है, किस तरीके से हम इसकी डेफिनेशंस को यूज़ कर सकते हैं, किस तरीके से अपने वेब पेज को डिस्प्ले करने के लिए बॉर्डर्स का यूज़ करके हम इस चीज़ को अच्छा सा दिखा सकते हैं। तो देखिए ये W3 border जो होता है, इसमें टॉप राइट बॉटम और लेफ्ट ये जो है एलिमेंट्स की तरीके से, एलिमेंट्स के हेल्प से इसको यूज किया जाता है, और इसमें जो इस तरीके के बॉर्डर्स को यूज कर सकते हैं, ठीक है। जो टॉप होगा वो टॉप पे आपको डिस्प्ले करेगा बॉर्डर, राइट बॉटम लेफ्ट और रिमूव ऑल बॉर्डर। अगर आपने ये लिख दिया W3 dash border dash zero, तो जितने भी बॉर्डर्स आपके वेब पेज पे अप्लाई होंगे वो सारे जीरो हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद बॉर्डर कलर पे आप जो है आप अपने कलर को जिस तरीके से चाहे, हरा पीला नीला लाल, जिस तरीके से जो भी कलर आपको पसंद हो वहाँ पे आप कलर डिफाइन करेंगे तो वो आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद में हावर बॉर्डर कलर आप चाह रहे हैं तो वहाँ पे आप हॉरेबल बॉर्डर कलर आपका यूज़ कर लेंगे, वहाँ पे यूज हो जाएगा। तो चलिए इसका स्क्रीनशॉट लेकर के या वीडियो को पॉज करके आपको लिखना है, नोट करना है, इसका जो है क्लिप बनाना है, जो भी आप अपने पास रख सकते हैं, ठीक है। तो इसमें ये काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है आप लोगों के लिए, ठीक है। आगे भी कुछ है तो इसमें हम लोग देख लेते हैं। अगला ये देखिए यहाँ पे आप, ठीक है, बॉटम बार का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे एक मोटा सा बॉटम बार आ जाएगा, यहाँ पे लेफ्ट बार, ये सारे मोटे होंगे, थिक होंगे, और उसके बाद top right bar, top bar और राइट बार इस तरीके से यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको आप अपने पास रख लीजिएगा फॉर the further information, ठीक है, क्योंकि कंटेंट में है तो एक नंबर में पूछा जा सकता है कि कौन-कौन से कलर होते हैं या उसको जो है किस तरीके से डिफाइन किया जाता है, ठीक है। तो हम लोग देखेंगे एडिंग बॉर्डर्स। तो इसमें क्या होता है कि W3 class are used add border in any HTML element. तो वही हमने बताया कि बॉर्डर्स को आप अपने हिसाब से डिजाइन करने के लिए किस तरीके से यूज करते हैं। तो ये बेसिकली डेफिनेशन है और कुछ है नहीं इसके बारे में, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग प्रोग्राम लिख रखे हैं, ये देखिए यहाँ पे हमने क्लास को डिफाइन कर दिया, कंटेनर में जो बॉर्डर होगा हमारा एच टू टाइप का होगा, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे हमने डिवीजन क्लास में बॉर्डर को डिफाइन कर दिया है और हमने मैसेज पैराग्राफ में पेश करा दिया है कि आई हैव बॉर्डर, ठीक है। उसके बाद में क्या है, यहाँ पे जो बॉर्डर होगा वो हमारा लेफ्ट में होगा, ठीक है। I have only a left border, ये हमने मैसेज पास करा दिया है। उसके बाद फिर हमारा राइट में नेक्स्ट बॉर्डर होगा, उसको हमने राइट में पेस्ट करा दिया, ठीक है। तो इस तरीके से आप सिंगल सिंगल भी आप डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। जैसे भी डिफाइन करना चाहें उस तरीके से आप डिफाइन करना कर सकते हैं। हमने इसमें जो है राइट लेफ्ट और बॉटम वगैरह एक में ही डिफाइन कर दिया है। तो आपको क्या करना है, टैग्स को जिस तरीके से यूज करना चाहे उस तरीके से यूज कर सकते हैं। तो बेसिकली इस प्रोग्राम को रन कराएंगे, ठीक है। इस प्रोग्राम को रन कराने के बाद हम लोग देखेंगे कि किस तरीके से ये बिहेव करता है, क्या इसका जो है जो आउटपुट आएगा किस तरीके से हमें शो होगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। अब हमने प्रोग्राम को अपने एडिटर में लिखा, नोटपैड एडिटर जो होता है हमारा वहाँ पे, और हम इसको जो है सेव कर लेंगे। कहीं भी सेव करना चाहें, जहाँ पे आपकी इच्छा हो रही है वहाँ पे सेव कर लें। और सेव करने के बाद में इसको रन कराएंगे। तो रन कराने के बाद में जो इसका आउटपुट आएगा वो क्या आउटपुट आने वाला है वो हम लोग देखते हैं, ठीक है। तो ये देखिए, ये आपको बॉर्डर आ गया, ठीक है। कौन कौन सा है, ये आपका टॉप में है, लेफ्ट में है, ठीक है। I have only right border, ये इस तरीके से आप देख पा रहे होंगे, ठीक है। तो ये देखिए पूरा ये बॉटम में हो गया आपका। तो ये इस तरीके से जो, जो डिस्प्ले होता है, ठीक है। इस तरीके से ये जो आप देख पा रहे हैं पूरा मैंने फुल कर दिया, थोड़ा सा छोटा करना पड़ेगा इसको। तो इस तरीके से जो आप देख पा रहे हैं ये जो है आपका बॉर्डर है, ठीक है। अब आपको बॉर्डर का बैक कलर देना है या कंटेंट का बैक कलर देना है या कंटेंट का टेक्स्ट कलर देना है, जो भी करना चाहें आप उस तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। ये देख रहे होंगे ये क्या है, ये लेफ्ट है, सॉरी ये वाला आपको जो लाइन दिख रही है, ये देखिए ये राइट है, ठीक है, ये टॉप में है, ये बॉटम में है। तो इस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। आई होप कि आपको जो है समझ में आ रहा होगा। आप इसका प्रोग्राम आप देख सकते हैं, ये प्रोग्राम है, ठीक है। अगर लिखना है तो आप लिख लीजिए, नहीं वीडियो को पॉज करके जो है आप लोग इसको नोट कर लीजिएगा या स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। तो ये तो हो गया हमारा बॉर्डर, हमने इसमें जो है डिफाइन किया कि किस तरीके से बॉर्डर होता है। अब बॉर्डर के कलर पे हम लोग आएंगे और बॉर्डर कलर किस तरीके से होते हैं। अब हम लोग यहाँ पे बॉर्डर कलर को देखेंगे। तो बॉर्डर कलर के लिए कुछ नहीं करना, ठीक है। बॉर्डर कलर यहाँ पे हमने एच टू दे दिया है, ठीक है। उसके बाद में ये जो हमारा है रेड बॉर्डर होगा हमारा, ब्लू होगा लेफ्ट में, ठीक है, और बॉर्डर जो बॉटम होगा वो ग्रीन होगा। यहाँ पे हमने कई सारी चीज़ें डिफाइन कर रखी हैं, ठीक है। तो टेक्स्ट अभी नहीं, टेक्स्ट के बारे में अभी हम लोग नहीं यूज़ कर रहे हैं, तो अभी हम लोग फाइनली जो बॉर्डर है बॉर्डर देख लेते हैं कि बॉर्डर का जो कंटेंट होगा वो प्रोग्राम में जो आपका वेब पेज है उसमें किस तरीके से कंटेंट को डिस्प्ले करेगा, ठीक है। तो इस प्रोग्राम को हम लोग लिख लेंगे और लिखने के बाद में जो है डिस्प्ले कराएंगे, ठीक है। आइए यहाँ पे देखते हैं। तो यहाँ पे आ गए हम लोग और प्रोग्राम को अपने लिखा। लिखने के बाद में अब क्या करेंगे, यहाँ प्रोग्राम को सेव कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे हमने प्रोग्राम को सेव किया और सेव करने के बाद में अब हम इसको रन करा देंगे। ये देखिए, ये देख पा रहे हैं ऊपर रेड दिया तो बॉर्डर रेड हुआ, बैकग्राउंड रेड नहीं हुआ क्योंकि बैकग्राउंड नहीं दिया हमने। यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे कंटेन कराया है और बॉर्डर कलर क्या दिया है, रेड दिया है, ठीक है। ये क्या है, पूरा बॉर्डर है आपका। उसके बाद में यहाँ पे हमने क्या दिया है, बॉर्डर में लेफ्ट दिया है, लेफ्ट में ब्लू आ रहा है। उसके बाद में हमने पैनल जो दे रखा है उसमें जो बॉर्डर को ग्रीन कर दिया है, ठीक है। ये देखिए आपका ग्रीन आ रहा है, ठीक है। उसके बाद में फिर ये रेड आ रहा है। इस तरीके से जो है आप किसी भी कलर को, किसी भी बॉर्डर को किसी भी कलर से जो है डिस्प्ले करा सकते हैं, ठीक है। तो आपको समझ में आ रहा होगा कि जो पहले इससे वीडियो, जो इससे पहले प्रोग्राम रन हुआ था उसमें केवल बॉर्डर डिफाइन था, यहाँ पे बॉर्डर के कलर को डिफाइन किया जा रहा है और बॉर्डर भी डिफाइन किया जा रहा है, ठीक है। तो आप समझ पा रहे होंगे कि what is the difference between the without colour and colour, ठीक है। चले अगला कंटेंट देखते हैं हम लोग। अब यहाँ पे हम लोग राउंडेड बॉर्डर के बारे में पढ़ेंगे। जैसा कि आप लोगों को ये दिख रहा है, हेडिंग है आपकी राउंडेड कलर। इसमें क्या होगा कि जो साइज होगा वो हमारे बॉर्डर का कलर यहाँ पे, एक चीज़ देखिए यहाँ पे क्या है आपका पूरा रेक्टेंगल शेप में है, ये देखिए साफ है इसके कॉर्नर, और इसमें जो हम लोग पढ़ेंगे वो राउंडेड में पढ़ेंगे, ठीक है। तो इसका राउंडेड के लिए हम लोग प्रोग्राम क्या बनाएंगे, कैसे दिखेगा राउंडेड, ये सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पे डिफाइन कर लेंगे। कंटेनर को कॉल करना है मान लीजिए, ठीक है, और आपको सिर्फ इतना ही कोड याद रखना है, ये कोड बेसिकली ये भी नहीं याद रखना, सिर्फ इतना कोड याद रखना है किसी प्रोग्राम को रन कराने के लिए, ठीक है। इस तरीके से आप करा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि किस तरीके से इसका आउटपुट आने वाला है, ठीक है। और प्रोग्राम को रन करने के बाद में फिर हम आपको एक एक जो डाउट है आपका वो क्लियर कर देंगे। अगर इससे भी आपको कोई सेटिस्फेक्शन नहीं मिल पाता, प्रोग्राम को कोई डाउट होता है, तो वो जो है आप हमसे पूछ सकते हैं, ठीक है, with the help of comment. इस तरीके से हमने प्रोग्राम को लिखा। प्रोग्राम को लिखने के बाद में अब हम इसको रन कराएंगे, ठीक है। और इसको हमने रन कराया, ये हमने रन करा लिया। अब देखते हैं, ये देखिए यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के आपको बॉर्डर हमने यहाँ पे डिस्प्ले करा दिए हैं। पहला साफ है काफ़ी ज़्यादा दोनों। इसमें क्या है, इसमें कॉर्नर हल्का सा जो है गायब किया गया है, बहुत हल्का सा, ठीक है। और इसमें देखिए ये एकदम साफ है, इसमें थोड़ा सा आपको राउंड किया गया है, स्मॉल राउंड, एकदम से स्मॉल राउंड, और इसमें फिर राउंड किया कर दिया गया है। तो ये इसकी कंपेयर में थोड़ा सा राउंड हुआ है। और इसमें क्या किया गया है, इसमें आपको राउंड कर दिया गया पूरा, ठीक है, ये राउंड हो गया। और इसमें राउंड लार्ज कर दिया गया, तो ये यहाँ पे बॉर्डर आपका राउंड लार्ज हो गया। और यहाँ पे आपका क्या है, एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा लार्ज कर दिया गया। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है ये नॉर्मल बॉर्डर है आपका, ये राउंडेड स्मॉल बहुत हल्का सा है, ठीक है, बहुत हल्का सा माइनर सा, अगर आप ध्यान दे पा रहे हैं तो यहाँ पे माइनर सा आपको बॉर्डर राउंड में दिख रहा है। यहाँ पे क्या है, राउंडेड हो गया है, कॉर्नर जो साफ थे इनकी शार्पनेस को ख़त्म कर दिया गया with the help of code. और यहाँ पे राउंडेड बॉर्डर है, यहाँ पे कहीं भी आपको शार्पनेस दिख ही नहीं रही। और यहाँ पे क्या है, ये राउंडेड है एक्स्ट्रा लार्ज, जो कि यहाँ से शार्पनेस गायब है। और ये क्या है, एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा लार्ज राउंडेड। तो इस तरीके से आपको बॉर्डर को डिफाइन कर सकते हैं, डिस्प्ले कर सकते हैं। उसके बाद में अगर आप इसमें और कोडिंग डाल दें, बॉर्डर का कलर कर दें या टेक्स्ट का कलर कर दें या बैकग्राउंड कलर कर दें, तो ये काफ़ी अच्छे से डिस्प्ले हो सकता है, काफ़ी अच्छे से आप अपनी स्टाइलिंग यूज़ कर सकते हैं। मैं बेसिकली आपको डिफाइन, डिस्प्ले कर रहा हूँ, डिफाइन कर रहा हूँ कि एक एक चीज़ को कैसे यूज़ करते हैं, ठीक है। तो आप लोगों को यहाँ से समझ में आ रहा होगा, तो आप लोग देख लीजिए, कोड भी लिखा है आपका, यहाँ से मैं ऊपर से दिखा देता हूँ, इसमें कुछ खास नहीं है, ठीक है, इतना आप लिख सकते हैं। नीचे टाइटल, हेड और बॉडी को बंद किया जा सकता है, तो सब लोग जानते हैं यहाँ पे। तो चलिए इसका आप लोग प्रैक्टिकल करिएगा घर पे, जिनके पास में सिस्टम है, ट्राई करते रहिएगा, नहीं तो देखने के बाद सर से निकल जाएगा, ठीक है। कितना भी किसी को आता हो, लेकिन अगर प्रैक्टिकल में आपने नहीं किया, कंप्यूटर एक ऐसा क्षेत्र है जहाँ पे अगर आपने प्रैक्टिकल नहीं किया तो आप नहीं समझ पाएंगे, क्योंकि ये हर चीज़ें प्रैक्टिकल करने पे ही आती हैं, ठीक है। इतिहास नहीं है कि जो आपकी पानीपत की लड़ाई हो गई उसकी डेट नहीं बदलनी है, ठीक है, या फिर ये तो टेक्नोलॉजी है, अगर आप अभी इस टेक्नोलॉजी को अक्वायर नहीं करेंगे, जो एक्चुअल में जिनको इसके बारे में कुछ सीखना है उन लोगों को तो फिर कंटिन्यू करना ही पड़ेगा, और जिनको नहीं सीखना है, पेपर दे करके पास होना है, तो उनको भी थोड़ी सी नॉलेज चाहिए। फ़िलहाल जब तक एग्ज़ाम नहीं हो जाता तब तक आप लोगों को प्रैक्टिकल करके देखना चाहिए, ठीक है। चलिए लेक्चर ज़्यादा दे देता हूँ कभी-कभी, तो इसको माइंड मत करिएगा, आपके भले के लिए है। अब हम लोग थिक बॉर्डर के बारे में पढ़ेंगे। थिक बॉर्डर क्या करेगा, वो अपने बॉर्डर को जो है थोड़ा सा मोटा करके डिस्प्ले करेगा, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग केवल डाल देंगे कि जो बॉर्डर होगा वो किस तरीके का होगा। I have a thick left border. तो यहाँ पे देखिए हमने क्या किया कि थिक के लिए थिक लेफ्ट बॉर्डर डाल दिया, ठीक है, और इसको हम लोग डिस्प्ले करा लेते हैं, ठीक है।
तो ये थोड़ा सा बड़ा प्रोग्राम होने वाला है, इसमें कई सारी चीज़ों को हमने जो है लिख रखा है और कई सारी चीज़ों को इसमें जो है हम आपको डिफाइन करके दिखाएंगे कि किस तरीके से इस प्रोग्राम को लिखना है। तो आते हैं एक मिनट, फिर से कॉपी सही नहीं हो पाया, कुछ पार्ट हमारा छूट रहा था, तो फिर से कॉपी कर लेते हैं यहाँ से, ठीक है। और कॉपी पेस्ट इसलिए करते हूँ क्योंकि अगर मान लीजिए इतने बड़े बड़े प्रोग्राम है और मैं आपके सामने जो वीडियो में प्रोग्राम को एडिट करने बैठूंगा या लिखने बैठूंगा तो मुझे नहीं लगता कि ये जो वीडियो आपके अभी 40-45 मिनट में ख़त्म हो पा रहे हैं वो फिर ख़त्म हो पाएंगे, ठीक है। तो इसलिए ये हमें समय बचाने के लिए और आपको सिखाने के लिए कि कितनी जल्दी से जल्दी सिखाना हो, क्योंकि वहाँ पे अगर हम कोडिंग करने बैठ जाएंगे फिर तो समय काफ़ी ज़्यादा लगेगा, ठीक है। तो कोडिंग तो सभी लोग कर सकते हैं, और वीडियो को देखें और वीडियो की हेल्प से कोडिंग को समझने की, अ, समझें, ठीक है। कोई भी डाउट होता है तो हमसे पूछें, हम तो है ही, ठीक है। और आप ये देख पा रहे होंगे, देखिए आई हैव थिक बॉर्डर, हमने कलर भी इसका दे रखा है बॉर्डर का, ठीक है। यहाँ पे ये ब्लू बॉर्डर हमने लेफ्ट दे रखा है और यहाँ पे बॉर्डर के अंदर जो है वो टेक्स्ट हमने इसको कलर दे रखा है, ठीक है। यहाँ पे रेड दे रखा है और इसके जो हमारा टेक्स्ट है उसको कलर दे रखा है। तो यहाँ पे पहले आप समझ लीजिए, ये देखिए यहाँ पे जो है I have thick blue left border and pale blue background colour, तो ये हमने यहाँ पे दे रखा है, आप देख पा रहे हो। जो भी चीज़ें हमने लिखी हैं यहाँ पे, जो भी उसी के अकॉर्डिंग डिस्प्ले है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। तो हर वो चीज़ जो हम बताने की कोशिश कर रहे हैं वही हम आपको with the help of practical दिखाने की भी कोशिश कर रहे हैं और वो आप लोग समझ पा रहे हैं, ठीक है। इस तरीके से जो भी एक कलर्स आप अपने अकॉर्डिंग डिस्प्ले कर सकते हैं, ठीक है। प्रोग्राम मैं थोड़ी देर के लिए दिखा देता हूँ आपको, तो आप लोग अगर इसको चाहें तो इस तरीके से वीडियो को पॉज करके आप लोग लिख सकते हैं, नोट कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आई होप कि आप लोगों ने जो भी करना हुआ कर लिया होगा। अब इसके बाद में नेक्स्ट पार्ट आपको डिस्प्ले करा दें प्रोग्राम का, ये चीज़, और यहाँ से आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कि आगे डिजाइनिंग के लिए क्या बचा है हमारे पास में, ठीक है। तो ये तो हो गया, अब आगे हम लोग देखेंगे हॉरेबल बॉर्डर। हॉरेबल बॉर्डर के बारे में हम लोग कई बार पढ़ चुके हैं। ये बॉर्डर क्या करेगा, ये एक्चुअल में माउस की मूवमेंट को देखेगा और माउस की मूवमेंट के हिसाब से ये अपने कलर्स में चेंज करेगा या बॉर्डर्स में चेंज करेगा। जिस तरीके का हमने उसको जो है कंटेंट दे रखा होगा उस तरीके से ही काम कर लेगा, ठीक है। तो चलते हैं, देखते हैं। ये प्रोग्राम हमने लिख रखा है और यहाँ पे देखिए एच टू में हॉरेबल बॉर्डर्स हमने दे रखे हैं, डिवीजन क्लास बना रखी है। तो इस तरीके से इसको आएंगे और इसको जो है देखेंगे कि किस तरीके से काम करेगा, ठीक है। और एच टी एम एल बंद करना छूट गया है तो एच टी एम एल, ठीक है, और तो ये हो गया। अब हम इसको रन करा लेते हैं। आ गए हैं और इसको हम रन करा रहे हैं। ये हमने प्रोग्राम को रन करा लिया यहाँ पे। तो ये देख पा रहे हैं अभी हॉरेबल बॉर्डर है, border that turn red on hover. जब भी माउस को हम मूव करेंगे, नीचे लिखा है सेकंड वाले में, अभी तो कुछ नहीं, देखिए यहाँ पे नीचे लिखा है red border turn on the on green hover. तो देखते हैं, ठीक है, ये देख पा रहे हैं अभी कुछ नहीं है। ऊपर वाले में क्या है, कुछ नहीं है। जैसे हम लेके गए ये देखिए रेड हो गया, ठीक है। और ये जो नीचे रेड है इसको जैसे हम लेके आए ये ग्रीन हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखा है, इस वाली लाइन को, कोड के इस वाली लाइन को समझिएगा आप लोग। पहले तो ये चीज़ समझ लीजिए जो डिवीजन क्लास में आपको लिखनी है, ठीक है। इन दोनों लाइंस ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, यही लाइंस ऊपर भी यूज़ हुई हैं, ठीक है। क्या red border that turn on green, तो ये हमारा क्या पैराग्राफ में है, इसको हमने डिस्प्ले कर दिया। जो मेन कंटेंट है ये हमारा क्या है, ये है, ठीक है। देख पा रहे होंगे आप, बॉर्डर रेड है और उसके बाद में W three over border is colour. Panel का बॉर्डर हमने रेड दे रखा है और हवर बॉर्डर का कलर हमने ग्रीन दे रखा है। जैसे हमने माउस का मूवमेंट किया वैसे ही अकॉर्डिंग टू, ठीक है, समझ पा रहे हैं आप लोग। चलिए गुड, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि अगला कंटेंट हमारा क्या है इसमें। तो अगला कंटेंट हमारा एक और बॉर्डर का प्रोग्राम ही है और इसको भी हम लोग रन कराएंगे। रन करा के देखेंगे कि क्या डिफरेंस है इसमें, ठीक है। हालांकि बेसिक कोई डिफरेंस नहीं होगा, तो आपको ये भी, इसका भी आउटपुट दिखा देते हैं किस तरीके से आने वाला है, ठीक है। यहाँ पे आ गए हम लोग, आने के बाद में हम इसको रन करा देते हैं। यहाँ पे आ गए, यहाँ पे आ गए और ये देखिए, ठीक, ये देख ना पा रहे हैं यहाँ पे कुछ नहीं है ना। लेफ्ट में अभी देखिए अब टोटल वाइट दिख रहा है, सेकंड वाले में आपका बैकग्राउंड जो है थोड़ा सा ग्रे है, इसको हमने दिया है। लेकिन जैसे ये देखिए लेफ्ट, जैसे हमने इस पे माउस के क्लिक पे किया है तो इधर लेफ्ट और इधर बॉटम में जो है आपका ग्रीन कलर डिस्प्ले हो रहा है। तो ये होता है हॉरेबल बॉर्डर के, आप जो भी फ्रेम के बॉर्डर्स को अगर आप चेंज करना चाहें with the help of colour और थिकनेस के साथ में, तो यहाँ पे आपको थिकनेस के साथ में जो बॉर्डर आपका चेंज हो पा रहा है। तो आप लोग समझ पा रहे होंगे उसमें पतला सा बॉर्डर था, इसमें क्या है थिकनेस है थोड़ा सा। कलर चेंज कर सकते हैं, ग्रीन हमने दोनों जगह पे यूज़ किया है तो आप ग्रीन ना यूज़ करके कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, जैसा आपको समझ में आए। तो आई होप कि आप लोगों को दोनों में डिफरेंस समझ में आया होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अपने कंटेंट पर और देखते हैं कि नेक्स्ट चीज़, नेक्स्ट टॉपिक, नेक्स्ट प्रोग्राम क्या है। तो नेक्स्ट प्रोग्राम अभी कुछ नहीं है फिलहाल, नेक्स्ट प्रोग्राम हमारा नेक्स्ट लेक्चर होगा। और यहाँ से हम जो भी आपके सिलेबस में बॉर्डर्स थे रिलेटेड टू CSS उसको हमने ख़त्म कर दिया है। और ये तीनों वीडियो जो है आपके विद the help of practical के नज़रिए से काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं और इसके बाद में आप लोग ज़्यादा अच्छे से प्रैक्टिकल कर पाएंगे। <clears throat> सॉरी, माफ़ कीजिएगा। तो आप लोग को ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। प्रोग्राम करते रहिए फ़िलहाल और फिर हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए थैंक यू। और अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर करिए और जितने भी नए हमारे स्टूडेंट्स हैं वो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो हमारा वीडियो बनाना व्यर्थ है, ठीक है। और क्योंकि हम ये चाह रहे हैं कि ये नॉलेज स्प्रेड हो सके, मेरे पास जितना थोड़ा बहुत भी नॉलेज है वो नॉलेज स्प्रेड हो सके, आप लोग अपने एग्जाम में सक्सेस प्राप्त करें, ठीक है। और यही हमारी इच्छा भी है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना बहुत ख्याल रखिएगा, ठीक है। थैंक यू क्लास, जय हिंद।